Kanha Krishna ki kitchen में आप सबका स्वागत है। सबको राधे राधे। आज हम बना रहे हैं moongdaal बड़े, बहुत ही स्वादिष्ट टेस्टी। इसके लिए हम लेंगे दो कटोरी moongdaal, जिसको हमने दो घंटे पहले एक पतीले में पानी में भिगो करके रखते हैं। अब दो घंटे हो चुके हैं। दो घंटे होने के बाद दाल को हाथों से हल्के हल्के मल के और इनके छिलकों को अलग करेंगे। इनके सारे छिलके अलग करने ज़रूरी नहीं है, कुछ छिलके रह जाते हैं, कोई बात नहीं। दाल को अच्छे से आप धो लीजिए और एक छलनी में सुखा लीजिए। मिक्सी के जार में हम थोड़ा सा लहसुन और दाल को लेकर के पीस लेते हैं। यहाँ हम दाल के पेस्ट को एक पतीले में डालते हैं और थोड़ा सा क्रश करके डालते हैं साबुत धनिया, दो चम्मच मिर्च और डालते हैं थोड़ा सा हींग, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच डालते हैं धनिया और थोड़ी सी कसूरी मेथी हम क्रश करके डालते हैं। स्वाद के अनुसार डालते हैं नमक। हम डालते हैं चार पांच कटी हुई हरी मिर्च, दो आलू और दो प्याज, जिनको आप छोटे-छोटे काट के इसके पेस्ट के साथ में मिलाइए। मिलाने के बाद आपका पेस्ट बिल्कुल तैयार है। अब आप लीजिए एक कढ़ाई, कढ़ाई में तेल डालिए पर्याप्त मात्रा में और आप इनकी छोटे-छोटे बड़े बना करके कढ़ाई के अंदर डाल दीजिए। हल्की आंच में हम इनको अच्छे से पकाते हैं। साथ-साथ में थोड़ा-थोड़ा हिलाते रहिए ताकि ये जले नहीं। ये देखिए हमारे बड़े सिक रहे हैं। हल्की आंच को रखिए मीडियम, और इन बड़ों को आप अच्छे से सेक करके किसी दूसरे बर्तन में डालिएगा। यहाँ हम एक प्लेट में इनको निकाल लेते हैं। हमारा एक बैच तैयार हो चुका है। दूसरे बैच के लिए हम फिर डालते हैं और इनको अच्छे से मीडियम आंच में सेकते हैं। फ्लेम को आप जितना धीरे रखोगे उतने ही अच्छे सिकाई होंगी और आपके बड़े उतने ही टेस्टी होंगे। ये देखिए, देखने में ही आपकी भूख बढ़ रही है। ये moongdaal के बड़े खाने में बड़े टेस्टी होते हैं। इनको आप सॉस के साथ खा सकते हैं। हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिए।